Hello guys, welcome to Ars Study Point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में हम सामान्य विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप सभी जानते हैं कि हमने एक टारगेट बनाया है कि रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम से पहले एक हज़ार से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ये उसी सीरीज का पार्ट फाइव है। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा आई बटन दोनों पर दिया गया है, आप जरूर देखें। और इस वीडियो के साथ शुरू से लेकर के आप अंत तक जुड़े रहें ताकि आपको कोई भी पॉइंट मिस ना हो पाए, क्योंकि ये वीडियो रेलवे ग्रुप डी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगे तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसी हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वह देखते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वह है, कृत्रिम सिल्क कहलाता है। कृत्रिम सिल्क रेयॉन को कहते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? नींबू में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है? प्रोटीन का पाचन छोटी आंत में होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, शरीर का घाव किस विटामिन से जल्दी भर जाता है? इसका आंसर होगा विटामिन सी। ध्यान रखिएगा, शरीर का घाव विटामिन सी से जल्दी भर जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, गाय के दूध का पीला रंग किसके कारण होता है? गाय के दूध का पीला रंग कैरोटीन के कारण होता है। इसका आंसर होगा कैरोटीन। और ध्यान रखिएगा, दूध, दूध में कैसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, पॉलीथीन किसका बहुलक है? पॉलीथीन इथिलीन का बहुलक है। ध्यान रखिएगा, पॉलीथीन इथिलीन का बहुलक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, गैलेना किस धातु का अयस्क है? गैलेना सीसा का अयस्क है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, कैप्सूल का आवरण बना होता है। कैप्सूल का आवरण स्टार्च का बना होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, अश्रु गैस है। अश्रु गैस क्लोरोएसिटोफेनॉन को कहते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, प्याज तथा लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होता है? प्याज तथा लहसुन में गंध पोटासियम के कारण होता है। इसका सिंबल होता है के और एटॉमिक नंबर होता है नाइनटीन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, इंसुलिन की खोज किसने की? इंसुलिन की खोज बैटिंग एवं बेस्ट ने की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आंसू में लाइसोजाइम नामक एंजाइम पाया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, एपीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? एपीकल्चर का संबंध मधुमक्खी पालन से है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, किस पदार्थ को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है? इसका आंसर होगा फेरिक क्लोराइड। इसका रासायनिक सूत्र होता है F E C L three. आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? इसका आंसर होगा विटामिन सी। ध्यान रखिएगा, विटामिन सी गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? आम का वैज्ञानिक नाम मैंजीफेरा इंडिका है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पौधों में जैव पदार्थों का वहन होता है। पौधों में जैव पदार्थों का वहन फ्लोएम से होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, डीएनए का खोज किसने किया था? डीएनए का खोज वाटसन एवं क्रिक ने किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। डीएनए का खोज वाटसन एवं क्रिक ने किया था। और ध्यान रखिएगा डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। और ये भी ध्यान रखिएगा डीएनए एक न्यूक्लिक एसिड है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, डी टू ओ का सामान्य नाम क्या है? डी टू ओ का सामान्य नाम भारी जल है और इसका अणुभार बीस होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, कीटों में होते हैं, कीटों में छह पाद एवं चार पंख होते हैं। ध्यान रखिएगा कीटों में छह पैर और चार पंख होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, हीमोफीलिया किस प्रकार का रोग है? हीमोफीलिया आनुवंशिक रोग है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पीएच का निर्धारण किसने किया? पीएच का निर्धारण सोरेनसन ने किया। इसका आंसर होगा सोरेनसन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पारसेक किस भौतिक राशि का मात्रक है? पारसेक खगोलीय दूरी का मात्रक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, चावल को पॉलिश करने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? चावल को पॉलिश करने से थायमीन नामक विटामिन नष्ट हो जाता है। इसको विटामिन बी वन बोलते हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, मानव नेत्र की स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? इसका आंसर होगा पच्चीस सेंटीमीटर अर्थात जीरो पॉइंट टू फाइव मीटर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, अतिचालक की प्रतिरोधकता कितनी होती है? अतिचालक की प्रतिरोधकता शून्य होती है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, वायुमंडलीय दाब बराबर होता है। वायुमंडलीय दाब दस के पावर पाँच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, सबसे भारी धातु कौन सी है? सबसे भारी धातु ओस्मियम है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, हैजा किस सूक्ष्म जीव द्वारा होता है? हैजा विब्रियो कोलेरी नामक सूक्ष्म जीव द्वारा होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, अंडे का आवरण किसका बना होता है? अंडे का आवरण कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। इसका रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ थ्री होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है। तंबाकू में निकोटीन नामक विषैला पदार्थ होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है? ट्यूबलाइट में मर्क्यूरिक ऑक्साइड व आर्गन भरी जाती है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन है? मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी धमनी महाधमनी है। और ध्यान रखिएगा, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, रक्त में गैसों का आदान प्रदान किस अंग में होता है? रक्त में गैसों का आदान प्रदान फेफड़ा में होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, हैलोजन में सर्वाधिक क्रियाशील होता है। हैलोजन में सबसे क्रियाशील धातु फ्लोरीन होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, फोटोक्रोमिक कांच में क्या व्यवहृत होता है? फोटोक्रोमिक कांच में सिल्वर आयोडाइड नामक व्यवहृत होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, मानव मस्तिष्क तथा सिर का अध्ययन से संबंधित शाखा क्या कहलाता है? इसका आंसर होगा फ्रेनोलॉजी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पेप्सिन प्रोटीन को बदल देता है। पेप्सिन प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, सेरीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? सेरीकल्चर का संबंध रेशम उत्पादन से है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, खाना को ज़्यादा पकाने पर कौन सा अम्ल नष्ट हो जाता है? खाना को ज़्यादा पकाने पर फॉलिक अम्ल नष्ट हो जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, प्राकृतिक वरण के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया है? प्राकृतिक वरण के सिद्धांत को डार्विन ने प्रतिपादित किया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, धातुओं के वेल्डिंग के लिए किसका उपयोग होता है? धातुओं के वेल्डिंग के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पृथ्वी की आयु का परिकलन किस विधि द्वारा किया जाता है? पृथ्वी की आयु का प्रकलन यूरेनियम डेंटिंग विधि के द्वारा किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, दूध का फटना, दूध से दही बनना यह किस क्रिया से होता है? दूध का फटना तथा दूध से दही बनना यह किण्वन प्रक्रिया द्वारा होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, ग्वाइटर रोग का क्या कारण है? ग्वाइटर रोग का कारण शरीर में आयोडीन की कमी है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, स्याही के धब्बे को हटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? स्याही के धब्बे को हटाने के लिए ऑक्जेलिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक कौन सा तत्व मिलता है? इसका आंसर होगा ऑक्सीजन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक ऑक्सीजन नामक तत्व मिलता है। इसकी मात्रा है छियालीस दशमलव छः प्रतिशत। और ध्यान रखिएगा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि पृथ्वी की भूपर्पटी पर दूसरा सर्वाधिक तत्व कौन सा मिलता है तो इसका आंसर होगा सिलिकॉन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, आयोडीन की कमी से होने वाले घेंघा रोग से किस ग्रंथि की वृद्धि होती है? इसका आंसर होगा थायराइड। ध्यान रखिएगा, आयोडीन की कमी से होने वाले घेंघा रोग से थायराइड ग्रंथि की वृद्धि होती है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, बर्फ का द्रव्यमानांक एवं हिमांक कितना होता है? इसका आंसर होगा जीरो डिग्री सेल्सियस। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, प्रकाश का तरंगदैर्ध्य होता है। प्रकाश का तरंगदैर्ध्य उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉन से अड़तालीस सौ अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन के बीच होता है। ध्यान रखिएगा, प्रकाश का तरंगदैर्ध्य उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉन से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन के बीच होता है। Thank you दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप ज़रूर देखें। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।